अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Shagufta और आप देख रहे हैं chef in the kitchen by Shagufta. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मिनी क्रोसेंट की रेसिपी, जिसके अंदर में होगा जूसी जैम और बाहर से बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी होगी। तो इसे आप बच्चों के लंच में या शाम के स्नैक्स में बनाएं, ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार होती है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो इसे बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम ऑल पर्पस फ्लावर ले लिया है, 1 tablespoon sugar, 1 tablespoon dry yeast, 100 gram butter, 1 teaspoon salt और 250 ml मैंने गर्म दूध ले लिया है। तो सबसे पहले हमें इन सारी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेना है। इन सबको हमें पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ऑल पर्पस फ्लावर में ये सब अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे 2-3 क्यूब्स बटर और इसे भी हम मिक्स करेंगे। बाकी के बटर को हमें बाद में यूज़ करना है और इस टाइम पर हम मिल्क ऐड करेंगे और थोड़ा-थोड़ा मिल्क डालकर ही हमें इसकी डो बनानी है और इसकी डो हमें बहुत ही सॉफ्ट तैयार करनी है। और अगर इस टाइम पर आपको लगे कि मिल्क कम हो गई है तो आप और भी मिल्क इसमें ऐड कर लें। और ये डो बन चुकी है, ये बहुत सॉफ्ट हुई है, लेकिन हमें इसे और भी सॉफ्ट करना है तो इसके लिए हमें इसे रेस्ट करने के लिए रखना होगा। तो अभी मैं इसे रैप कर देती हूँ और रैप करने के बाद हम इसे एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इस एक घंटे में ड्राई ईस्ट जो है वो एक्टिव हो जाएगा और डो फूल कर जस्ट डबल हो जाएगी। उसके बाद हम इसे यूज़ करेंगे। तो चलिए अब मैं इसे एक घंटे के लिए साइड में रख देती हूँ। एक घंटे हो चुके हैं तो अब मैं इसे निकाल देती हूँ। और ये देखिए डो बिल्कुल डबल हो चुका है, इसमें काफ़ी एयर चली गई है। तो इस तरीके से पंच मारकर पहले इसकी सारी एयर को निकाल लेंगे। उसके बाद डो को हमें और मिलाकर इसे बहुत ही सॉफ्ट और चिकना कर लेना है। और अब हमें सरफेस में बहुत सारा आटा डालकर डो को बिल्कुल लंबी बना लेनी है और उसके बाद हमें इसे इक्वल साइज़ में कट कर लेना है। और उसके बाद इसकी हमें छोटी-छोटी बॉल्स बना लेनी है, पेड़े बना लेनी है। यहाँ पे मेरी 18 पेड़े तैयार हुए हैं। तो इसे हम बिल्कुल चपाती के जैसी पतली हमें बेलनी है। और यहाँ पे आप सूखा मैदा का ज़्यादा यूज़ करेंगे ताकि ये बिल्कुल भी स्टिकी ना हो, चिपके नहीं। तो यहाँ पे मैंने सारी चपाती को बेल कर रख लिया है और अब एक प्लेट में हमें इसकी लेयर तैयार करनी है। तो हम चपाती को रखते जाएंगे, उसके ऊपर बटर और मैदा को स्प्रिंकल करेंगे और इसकी एक लेयर तैयार कर लेनी है। तो इस तरीके से लेयर को तैयार कर ले।
और अब हमें इसे बेलना है और इसे बेलकर हमें फैलाते हुए बेलना है और इसे एक बड़ी सी चपाती हमें बना लेनी है। यहाँ पे भी हमें सूखे मैदे का यूज़ ज़्यादा करना है। इस तरीके से आप देखिए मेरे पूरे सरफेस पे मैंने मैदे को बिखेर कर रखा हुआ है। तो आप भी इसी तरीके से इसे पूरा स्प्रिंकल कर ले, उसके बाद आप इसे बेलें ताकि बिल्कुल भी स्टिकी ना हो। ये देखिए मैंने इसे बड़े साइज़ की बेल लिया है। तो अब हम इसे कटिंग करेंगे। तो इसकी इस तरीके से हमें इस शेप में हमें इसे काट लेना है। और अब मैं एक निकालती हूँ और अब हम क्रोसेंट की शेप इसे देंगे। इस तरीके से बीच से कट लगाना है और इसे हमें रोल कर लेना है। तो ये प्लेन क्रोसेंट है और अब मैं आपको एक जैम वाली क्रोसेंट बनाकर दिखाती हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पे हम रखेंगे जैम और इसे हम रोल कर लेंगे और इस तरीके से सारे क्रोसेंट को मैं बना लेती हूँ। इसे मैं ओवन में बना रही हूँ तो इसीलिए बेकिंग ट्रे को पहले हमें बटर से ग्रीस कर लेना है। उसके बाद सारे क्रोसेंट हम इसके ऊपर रख लेते हैं और इसके ऊपर हमें लगाना है मिल्क। मिल्क लगाने से ये काफ़ी सॉफ्ट होती है। और ओवन को मैंने प्रीहीट के लिए फाइव मिनट्स के लिए लगा दिया है। प्रीहीट हो चुकी है तो अब मैं इसके ऊपर सारे क्रोसेंट डाल देती हूँ और डालने के बाद हम इसे सेट कर लेते हैं। तो इसे हमें कन्वेक्शन मोड में 150 डिग्री पे फाइव मिनट्स के लिए मैं इसे पहले सेट कर देती हूँ और फाइव मिनट्स के बाद हम इसे निकाल कर चेक कर लेंगे।
फाइव मिनट्स हो चुकी है तो मैं इसे निकाल ली हूँ और अब मैं इसके ऊपर लगा देती हूँ बटर। बटर लगाने से इसमें काफ़ी अच्छी ग्लेज़ आ जाती है। उसके बाद हम इसे फाइव मिनट्स के लिए और कन्वेक्शन मोड पे सेट कर देंगे। इसे बेक करने में total ten to twelve minutes हमें लगेंगे। मिनी क्रोसेंट रेडी हो गई है तो अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही सॉफ्ट बनी है और अंदर से जूसी जैम, इससे बहुत ही अच्छी से स्मेल भी आ रही है। तो इसे आप शाम के स्नैक्स में बच्चों के टिफ़िन के लिए ज़रूर ट्राई करें। और अब मैं इसे आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये बहुत ही सॉफ्ट है और अंदर से जैम बिल्कुल मेल्ट होके जूसी बन गया है। तो ये बहुत ही टेस्टी है, इसे आप ज़रूर ट्राई करें। और फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में बताएँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। मिलती हूँ नई और शानदार रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye.